तो पता है बहुत खून जलता है जब मैन सिटी और liverpool को खेलते देखो। अब क्योंकि अपनी टीम तो ऐसी खेलती नहीं है, अब ना आप अपनी टीम से ऐसा फुटबॉल एक्सपेक्ट करते हो, लेकिन बड़े गेम की हाइप क्या होती है और उसको लिव अप करने का पोटेंशियल किन टीमों में है ना, वो कल रात में पता चला है। और सबसे इंपॉर्टेंट पता है चीज़ क्या है कल के मैच की, कि अगर आप मैन सिटी और liverpool के स्क्वाड को कंपेयर करोगे ना तो आपको पता चलेगा कि मैन सिटी का स्क्वाड कितना सुपीरियर था, लेकिन उसके बावजूद liverpool ने यहाँ पर उनके स्क्वाड को, उस वर्ल्ड क्लास स्क्वाड को, उस वर्ल्ड क्लास स्टार्टिंग लाइनअप को यहाँ पर ड्रॉ पे रोक लिया। And they could have easily won the game as well. जितने चांसेस लुइस डियास को मिले थे, वो कंट्रोवर्शियल पेनल्टी कॉल जो डोकू ने की, उसके बाद अगर पेनल्टी मिल जाती, I think Liverpool would have won the game. लेकिन आपको तारीफ करनी पड़ेगी यर्गन क्लॉप के लड़कों की, यर्गन क्लॉप के स्ट्रक्चर की। ये सेम चीज़ हम अपने फुटबॉल में देखना चाहते हैं, अपने क्लब में देखना चाहते हैं, लेकिन हमें इसका टेन परसेंट भी देखने को नहीं मिलता है ना। I get it, I completely get it, injury issues हैं, ये है वो है फलाना ढिकाना, बट आप ये देखो कल ना तो liverpool के पास ट्रेंट था, कल ना liverpool के पास कोनाटे था, स्टार्ट उन्होंने रॉबर्टसन के साथ नहीं किया था, स्टार्ट उन्होंने सलाह के साथ नहीं किया था, and they did not even had आपका एलिसन, और उसके बावजूद Liverpool looked like a team that can control the game. ठीक है, I get it कि एनफील्ड पे मैच था, बट आप ये भी तो सोचो, हमने भी तो खेला था यहाँ पे ओल्ड ट्रैफर्ड पे गेम मैन सिटी के अगेंस्ट, हम तो नहीं कंट्रोल कर पा रहे थे। तो बेसिक सा फंडा, बेसिक सा जो एक डिफरेंस है वो ये है कि हमारे, हमारे प्लेयर्स कितना खेलना चाहते हैं क्लब के लिए, कितना जीतना चाहते हैं क्लब के लिए। देखो अगर इस गेम की टैक्टिकल साइड पे जाएंगे, I think, uh, Kevin De Bruyne का सब्स्टिट्यूशन मुझे समझ में नहीं आया फ्रॉम पेप गार्डियोला's एंड, क्योंकि पेप, पेप ने जब केडीबी को हटा दिया, कोवाचिच को लेकर आए, तो वो गेम का जो कंट्रोल था ना, जो तब तक सिटी के हाथ में था, तब तक सिटी के एंड से चांसेस क्रिएट भी हो रहे थे, वो एकदम से स्लो डाउन हो गया and Kovacic was losing too many balls in the midfield. Then Ruben Dias को स्टार्ट ना देना, I think इतना बड़ा तो गैम्बल नहीं मतलब साबित हुआ वो, क्योंकि अल्टीमेटली ड्रॉ पे फिनिश हुआ गेम। लेकिन हाँ, रूबिन डियास का ना होना, that was a very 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 big and brave call from Pep Guardiola. But I think कल के मैच में जो जॉन, जॉन स्टोन्स का कॉन्ट्रीब्यूशन था, और आपके अगर मैं बात करूँ यहाँ पर उसके अलावा आपके वॉकर शुरुआत में फर्स्ट हाफ में अच्छा लग रहे थे, लेकिन भाई सेकेंड हाफ में जो नाच नचाया है लुइस डियास ने, आप मिस्ड चांसेस हटा दो, लेकिन रॉड्री को आप बोलोगे यहाँ पर, वॉकर को एंड उनके पूरे डिफेंस को, I think मज़ा आ रहा था गेम देखने में। एंड एज अ राइवल, मतलब आप एज अ राइवल आप तारीफ करना नहीं चाहते liverpool की, क्योंकि वो आपके सबसे बड़े राइवल हैं और वो एक आपके अंदर राइवलरी वाली भावना रहती है। बट जब फुटबॉल अच्छी हो ना तो आपको मजबूरन तारीफ करनी पड़ती है। एंड इस टाइम पे अगर मैं liverpool के कैराबाओ कप विक्ट्री की बात करूं, उसमें भी आप देखोगे उनके कितने सारे यंगस्टर्स है पिच के ऊपर, चेल्सी के वर्ल्ड क्लास मतलब हैवी स्पेंट स्क्वाड के सामने। और कल भी आप देखोगे मैन सिटी का ये स्क्वाड जिसने ट्रेबल जीता था उसके सामने liverpool के बच्चे खेल रहे थे बहुत सारे। अगर मैं बात करूं एंडो की performance, I think it was too good. Mac Allister has to be the player. Virgil van Dijk की जेबें जब कल खाली हुई होंगी ना तो उसमें से अर्लिंग हालैंड निकले होंगे। और मैं ये नहीं कह रहा कि Erling Haaland is not a good player, Erling Haaland can not win you games, but आप जितने भी बड़े मैचेस उठाकर देखोगे, चाहे आप चैंपियंस लीग फाइनल देखो, सेमीफाइनल देखो, एफए कप फाइनल देखो, या फिर आप अपना सुपर कप का जो फाइनल था वो देखो, कम्युनिटी शील्ड देखो, सारे जितने भी आपके बड़े मैचेस रहे हैं उसमें अर्लिंग हालैंड की परफॉर्मेंस हमें देखने को नहीं मिली है। एंड इवन अगेंस्ट यूनाइटेड इतने चांसेस मिले थे उनको, बरी नहीं किए उन्होंने, अल्टीमेटली आमराबाद ने गिफ्ट कर दिया गोल, तब जाकर Erling Haaland was there on the score sheet. कल के मैच में I think you have to praise Jurgen Klopp की रेजिलियंस, यर्गन क्लॉप का जो एक गेम प्लान था कि, और liverpool देखो इकलौती वो टीम है जिसके अगेंस्ट सिटी पोजीशन रख के नहीं खेलना चाहती। ये हम बहुत बार देख चुके हैं, बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं, और हर बार हम यही इसी निष्कर्ष पे पहुंचते हैं कि भाई liverpool इकलौती वो टीम है जिससे सिटी थोड़ा सा डर के खेलती है। सिटी वैसे किसी से डर के नहीं खेलती, लेकिन liverpool इकलौती वो टीम है जिसके अगेंस्ट सिटी थोड़ा सा डर के खेलती है। तो इस वक्त पे अगर मैं सिटी को देख रहा हूँ खेलते हुए और सिटी अगर अप, अप अगेंस्ट liverpool है तो डेफिनेटली वहां पर एक इवन कॉन्टेस्ट हमें देखने को मिलता है। ऑल्सो अगर मैं यहाँ पर बात करूं इस पूरे फिक्चर से किसको सबसे ज़्यादा फायदा होगा, then it has to be Arsenal, क्योंकि आर्सेनल का अगला गेम सिटी के अगेंस्ट है और आर्सेनल को ये liverpool वाला गेम देख के थोड़ा कॉन्फिडेंस आया होगा कि अगर liverpool की सेकंड स्ट्रिंग टीम है अगर रोक सकती है यहाँ पर आपकी मैन सिटी को, तो डेफिनेटली यहाँ पर आप बोलोगे कि मैन सिटी अगर जब आर्सेनल के अगेंस्ट टकराएगी अभी नेक्स्ट प्रीमियर लीग फिक्चर में, they can also upset Man City. But definitely यहाँ पर आप अल्वारेस की बात करोगे, लोग क्रिटिसाइज कर रहे हैं अल्वारेस को, Alvarez was playing out of position, तो किसी भी तौर पर आप अल्वारेस को ब्लेम नहीं कर सकते। आप यहाँ पर अगर बात करोगे केविन डी ब्रुयना का गेम ऐसा क्यों रहा, I think liverpool के प्रेस की आपको तारीफ करनी पड़ेगी। Liverpool always comes up with the best plan. और आ, एक हमारा प्रेस होता है, हमारा कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं होता प्रेस में, और एक liverpool का प्रेस होता है, they are very very well organized. तो वो बेसिक सा डिफरेंस है हम में और liverpool में। Then again coming back to, आप बोलोगे यहाँ पर सलाह, I think सलाह के आने के बाद चांसेस बनने शुरू हो गए थे। मतलब होता है ना कि आप फीफा एस्क पासेस डाल रहे हो बीच बीच में से बिटवीन the lines, लेकिन वही वाली बात थी कि अगर चांसेस कैपिटलाइज हो जाते, आ, वो penalty call, I think that was a that was a actual penalty call जो मिलनी चाहिए थी वहां पे liverpool को, बट liverpool को नहीं मिली। आप यहाँ पर बात करोगे लुइस डियाज के वो लगातार दो चांसेस जो उन्होंने बैक टू बैक दो मिनट्स में मिले थे, अगर उनमें से एक भी बरी हो जाता then the game you know would have been won by Liverpool. उसके अलावा अगर मैं बात करूं डार्विन न्यूनेज काफी ज्यादा ऑफ साइड रहे, अगर न्यूनेज थोड़ा सा अपना अपने रन्स कंट्रोल करेंगे, Nunez can be a very lethal force, is already very lethal force, but the point is कि इस वक्त पे नूनेज की वजह से काफी बार जो गेम था वो डिसरप्ट हुआ। एडिशनल टाइम सिर्फ आठ मिनट का मिला, I was expecting कि दस मिनट का मिलेगा क्योंकि एडरसन को इंजरी हो गई थी and Ederson gave away that penalty. गलती उस पर नेथन एके की थी, I think Nathan एके पूरे गेम में उस एंड पे काफी एक्सपोज हो रहे थे।
John Stones I I think had a wonderful game, but Kyle Walker को आड़े हाथों ले रखा था वहां पे। आपके सेकेंड हाफ में तो बिल्कुल ही ज़्यादा काइल वॉकर की लेन देनी कर रखी थी। मैन सिटी के पास भी अच्छे मौके थे, मैन सिटी ने भी अपने चांसेस कैपिटलाइज नहीं किए, पुअर डिसीजन मेकिंग या फिर आप फाइनल थर्ड में जो पासेस थे वो एक्यूरेट नहीं गए, इस वजह से कहीं ना कहीं वो जो रिजल्ट मैन सिटी एक्सपेक्ट कर रही होगी इस LIVERPOOL टीम के अगेंस्ट, जो लाइनअप उतारी थी फर्स्ट इलेवन में, वो रिजल्ट निकल के नहीं आया है। बट इस सब में सबसे बड़ा विनर जो रहा है वो आपकी आर्सेनल ही रही है, क्योंकि अब आर्सेनल अगर अपना मैन सिटी वाला फिक्चर हेड टू हेड जीत जाती है, I think वो ड्राइविंग सीट में भी रहेंगे अगर along side Liverpool. But Liverpool इस गेम के बाद काफ़ी कॉन्फिडेंट हो गई होगी, क्योंकि यहाँ पर उनके मेजॉरिटी गेम जो इंपॉर्टेंट फिक्चर्स है वो सारे के सारे होम पर हैं। तो I think they will they will be buzzing right now कि हमने मैन सिटी को अपने होम पे रोक लिया ड्रॉ के ऊपर, जिस फिक्चर में हमारे पास इतने सारे हमारे एब्सेंटीज, मतलब हमारे वर्ल्ड क्लास प्लेयर्स थे वो वो एब्सेंट थे इस फिक्चर में। बट सिर्फ आपकी LIVERPOOL ने नहीं कल अच्छी परफॉर्मेंस दी, I think स्पर्स की भी तारीफ करनी बनती है। Postecoglou, I think Heung-min Son centrally खेलते हैं तो स्पर्स ज़्यादा लीथल दिखती है, या कंपैरेटिवली जब आपके रिचार्लिसन खेलते हैं तो वहाँ कहीं ना कहीं थोड़ा सा स्पर्स को भी बेनिफिट मिल रहा है। एंड पोस्टेकोग्लू की आपकी तारीफ करनी पड़ेगी कि इस सीजन में आते में हम में से किसी ने स्पर्स को चांस नहीं दिया था टॉप फोर आने का, बट अभी विला ने पॉइंट्स ड्रॉप किए, कल उन्होंने विला के होम पर विला को रौंद दिया पकड़ के, बहुत ही डोमिनेटिंग परफॉर्मेंस थी। तो अब स्पर्स का पलड़ा भारी हो गया है टॉप फोर में फिनिश करने का, they already have got a game in hand, तो वहाँ पर डेफिनेटली छः पॉइंटर का मैच वो जीत गए। यूनाइटेड के लिए दिक्कतें बढ़ती जा रही हैं, क्योंकि यूनाइटेड को अगर टॉप फोर आना है या फिर अगर वो चाहते हैं कि टॉप फाइव वाली पोजीशन में फिनिश करें और होपफुल रहें कि यहाँ पर यूसीएल में फिफ्थ स्पॉट जो है वो प्रीमियर लीग क्लब को मिल जाए, तो उसके लिए उन्हें पहले गैप क्लोज करना पड़ेगा। और जैसी परफॉर्मेंसेज रही हमारी, दो लगातार फिक्चर हम हार गए हैं, फुलम वाला भी मैन सिटी वाला भी, things are not looking good for us. But yes definitely यहाँ पर प्रीमियर लीग सेट कर अगर हम वहाँ पर ला लीगा पे जाएं, विनीशियस जूनियर और आपकी रियाल मैड्रिड की कल की परफॉर्मेंस काफ़ी डोमिनेटिंग थी। They were pretty good, they missed a couple of chances as well, ऐसा नहीं था कि पूरे गेम में कंट्रोल में रहे। लेकिन आप ये देखो कि लिवर अभी मैड्रिड की ये टीम ना कितनी इंजरी इश्यूज, कितनी इंजरी स्कैर्स को फेस करती हुई आ रही है, और उसके बावजूद वो ला लीगा की टाइटल रेस में सबसे आगे बैठे हुए हैं। And they are not, it's not looking like कि वो रुकने वाले हैं अभी हाल फिलहाल में। एंड मेरे ख्याल में ला लीगा तो सील्ड है ही उनका, उनके लिए मेन जो मेन ऑब्जेक्टिव जो हर साल रहता है that is to win the Champions League. चौदह बार की आपकी यूसीएल विजेता है, इस साल वापस से जीतने की कगार पे हैं, मतलब वन ऑफ द फेवरेट्स हैं ऑब्वियसली। अब जब रियाल मैड्रिड यहाँ पे जीतेगी ला लीगा और आपकी अगर जीतती है यहाँ पे यूसीएल, तो सबसे बड़ा सवाल होगा कि बैलन डी'ओर कौन जीतेगा, क्योंकि विनीशियस जूनियर भी कंटेंशन में, उनके नंबर्स भी काफ़ी अच्छे हैं। देन इस साल फेस बन के जो निकल के आए हैं वो हैं जूड बेलिंगम। जूड बेलिंगम के पास भी अच्छा मौका होगा जीतने का। तो इन दोनों प्लेयर्स में से आखिरकार किसको प्रेफर करेगी रियाल मैड्रिड, क्योंकि देखो अल्टीमेटली एक पोस्टर बॉय बनाना होता है, और इस वक्त पर अगर मैं देखूं वो डिसेंट बॉय, वो आपका चॉकलेट बॉय वाली जो इमेज है, प्लस आपकी जो एक क्लीन इमेज है वो जूड बेलिंगम की ऑल्दो इतनी भी क्लीन नहीं है, क्योंकि उन्होंने भी हरकतें कर दी ग्रीनवुड के साथ अभी, और यहाँ पर उनको दो गेम के लिए सस्पेंशन झेलना पड़ा अभी जो रेफरी वाला इंसिडेंट हुआ था उनका, तो उस चक्कर में। बट डेफिनेटली यहाँ पर मेरे ख्याल में अगर ला लीगा और यूसीएल जीतती है यहाँ पे आपकी रियाल मैड्रिड, तो मेजॉरिटी फैंस और मेजॉरिटी आपके जो बोर्ड मेंबर्स होंगे मैड्रिड में वो फेवर करेंगे जूड बेलिंगम को। डेफिनेटली यहाँ पर एक प्रेफरेंस तो रखनी पड़ेगी। बट हाँ, अब क्योंकि बार्सिलोना ने अपना गेम जीत लिया था लमीन यमाल के वंडर स्ट्राइक से, तो यहाँ पर मैड्रिड के ऊपर भी प्रेशर था कि उनको भाई गैप क्लोज नहीं होने देना है। जो एक अभी डिस्टेंस मेंटेन किया हुआ है आठ पॉइंट का, वो मेन वो उतना ही रहे तो बेटर रहेगा, और रियाल मैड्रिड ने कल वो करके दिखा दिया। I think अगर हम बात करें एंचेलोटी के गेम प्लान की, पिछले पिछले हफ्ते हमने क्रिटिसाइज किया था एंचेलोटी के गेम प्लान को, बट इस हफ्ते में आते आते एंचेलोटी ने वो चीज़ें कवर अप कर ली and it was a decent comfortable victory, three nil से जीत गए वो। बट यस, ला लीगा हमेशा आप बोलोगे एक सेकंड कंपटीशन की तरह ट्रीट करती है रियाल मैड्रिड, उनके लिए अल्टीमेट टारगेट जो रहता है हमेशा वो चैंपियंस लीग रहता है। और चैंपियंस लीग में लास्ट ईयर जो उनके साथ हुआ था उसके बाद वो डेफिनेटली चाहेंगे कि वो चीज़ें रिपीट ना हो। बट हाँ, एक एक अच्छा हफ्ता रहा जहाँ पर हमें अच्छी फुटबॉल देखने को मिली, एक्सेप्ट फॉर यूनाइटेड, क्योंकि यूनाइटेड अगर देखा जाए तो गेम जीती भले ही अपना, लेकिन वहाँ पर आपके एवर्टन के दो पेनल्टी की बदौलत जीती। Coming to the transfer news about United, Fabrizio Romano ने कंफर्म कर दिया था Greenwood is going to leave Manchester United. There is a huge possibility, आप ये मान के चलो कि 90% चांस इसी चीज़ का है कि Greenwood is going to leave Manchester United. अब कौन सा क्लब होगा, क्योंकि बार्सिलोना लिंक हो रही है आपके ग्रीनवुड से, कुछ इटालियन क्लब्स भी लिंक हो रहे हैं ग्रीनवुड से, कुछ टर्किश क्लब भी लिंक हो रहे हैं यहाँ पे ग्रीनवुड से। सवाल ये खड़ा होता है कि जिम रेटक्लिफ क्या चाहते हैं, क्योंकि जिम रेटक्लिफ का जो एक इंडिकेशन था वो ये था कि हम बैठेंगे, बात करेंगे, उसके बाद डिसाइड करेंगे कि हमें क्या करना है ग्रीनवुड के साथ, क्या नहीं करना है। तो अल्टीमेटली अभी ग्रीनवुड के ऊपर एक क्लियर कट ओपिनियन दे पाना इतना पॉसिबल नहीं हो पा रहा है। ऑल्सो यूनाइटेड के रिगार्डिंग जो एक लेटेस्ट अपडेट है, एंडी मिटन ने ये ये न्यूज़ ब्रेक किया है कि जो फैन चैनल है बेसिकली एक, आ, उसमें इंटरव्यू दिया था अभी रैसमस हॉयलैंड ने, और वो फैन चैनल एक एजेंडा रन करता है आपके सर्टेन प्लेयर्स के रिगार्डिंग, क्लब के रिगार्डिंग और वो सारी चीज़ें, जिससे बाकी सारे प्लेयर्स नाखुश थे, और कॉल आउट किया है एंडी मिटन ने उस आर्टिकल में अपने उस उस फैन चैनल को। तो अभी ज़रा ट्विटर पे बहुत हल्ला मचा हुआ है उस इस सारी चीज़ों का, और हम सबको पता है एंडी मिटन के पास इनसाइड सोर्सेज रहती हैं, तो if Andy Mitten is reporting something that means that कुछ सीरियस बात है। तो अब पता नहीं कितनी सीरियसनेस है इस, इस टॉपिक में, लेकिन हाँ यहाँ पर हरकतें देखने को मिल रही हैं। I think players जो इन सारी चीज़ों पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं उनको अपने पहले फुटबॉल पे, अपने गेम पे फोकस करना चाहिए। आप अगर अपनी फुटबॉल इंप्रूव कर लोगे तो सारी जो आउटसाइड नॉइज है वो अपने आप ब्लॉक हो जाएगी। You need to learn from the Liverpool players, you need to learn from the Man City players, you need to learn from Arsenal players for that matter. आपको इतने साल हो गए इस प्रोजेक्ट पे काम करते करते, मैं पर्टिकुलर प्लेयर्स की अगर बात करूं तो, लेकिन उसके बावजूद आप में जो परसेंटेज ऑफ इंप्रूवमेंट रहा है ना वो बहुत मिनिमम रहा है, और वो परसेंटेज ऑफ इंप्रूवमेंट के बाद भी आपकी परफॉर्मेंसेज जो हैं वो बैंग एवरेज रही हैं। तो देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता है। बाकी आप लोग बताइए भाई कल के मैच में आपको कितना मजा आया। एंड डेफिनेटली अभी जो सीन चल रहा है आर्सेनल, liverpool और मैन सिटी का, उसमें कौन सी टीम है जो अल्टीमेट फेवरेट से टाइटल जीतने की, वो बताइए मुझे कमेंट सेक्शन में। एंड इसी के साथ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा क्योंकि बहुत ज़रूरी है हमारे लिए इस महीने के एंड तक हंड्रेड के करना। तो please subscribe to one MUFC, hit that bell icon जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। एंड इसी के साथ मैं आपसे लेता हूँ अलविदा। Follow us on Instagram as well at Mohak unscripted. Bye bye, take care, sayonara.